नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SSC maker के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम सामान्य विज्ञान से रिलेटेड इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चन डिटेल में डिस्कशन करेंगे। यह सामान्य विज्ञान सीरीज का पार्ट 115 है, जो कि आने वाले railway NTPC, group D, SSC CGL, CHSL bank आदि एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। यह क्वेश्चन दोस्तों विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में बार बार पूछे गए तथा बार बार रिपीट होते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर एक, दोस्तों आज की वीडियो का पहला प्रश्न, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? दोस्तों शुद्ध सोना 24 कैरेट का होता है, यानी ऑप्शन भी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों शुद्ध सोना 24 कैरेट का होता है। दोस्तों यह काफ़ी नरम होता है, यानी 24 कैरेट का जो गोल्ड होता है वह काफ़ी नरम होता है, इसलिए आभूषण बनाते वक्त इसमें चांदी तथा तांबे का कुछ भाग मिलाया जाता है ताकि इसमें कठोरता आ जाए। दोस्तों भारत में आभूषण बनाने में प्राय 22 कैरेट यानी 22 कैरेट गोल्ड का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित में से कौन सा टमाटर के लाल रंग के लिए उत्तरदायी है? दोस्तों टमाटर के लाल रंग यानी रेड कलर के लिए उत्तरदायी होता है लाइकोपिन। प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित में से कौन सा टमाटर के लाल रंग के लिए उत्तरदायी है? दोस्तों लाइकोपिन क्या होता है? यह टमाटर के रेड कलर के लिए उत्तरदायी होता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। प्रश्न नंबर तीन, जोनास सॉल्क किसकी खोज के लिए जाने जाते हैं? दोस्तों जोनास सॉल्क यह पोलियो के टीके की खोज के लिए जाने जाते हैं। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों पोलियो रोग यह पोलियो नामक वायरस द्वारा होने वाला संक्रामक बीमारी होती है। दोस्तों पोलियो के टीके की खोज सर्वप्रथम जोनास सॉल्क ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चार, हवा में अम्ल वर्षा निम्न में से किसके छोड़े जाने के कारण होती है? दोस्तों हवा में अम्ल वर्षा यानी एसिड रेन यह सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड छोड़े जाने के कारण होती है। ऑप्शन भी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों अम्ल वर्षा यानी एसिड रेन यह प्राकृतिक रूप से ही एसिडिक यानी अम्लीय होती है। इसका कारण यह होता है कि पृथ्वी के वायुमंडल में सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड वर्षा जल के साथ क्रिया करके नाइट्रिक अम्ल और सल्फ्यूरिक अम्ल में परिवर्तित हो जाते हैं। दोस्तों एसिड रेन का जो पीएच मान होता है कितना होता है? तो आप बताएंगे एसिड रेन का जो पीएच मान होता है वह पाँच दशमलव पाँच से भी कम होता है। दोस्तों एसिड रेन यानी अम्ल वर्षा की जो खोज की थी रॉबर्ट एंगस स्मिथ ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तीन, मनुष्य का मेरुदंड कितने हड्डियों से मिलकर बना होता है? दोस्तों मनुष्य का मेरुदंड यानी रीढ़ की हड्डी, इसे दोस्तों स्पाइनल कॉलम भी कहते हैं। यह दोस्तों तैंतीस हड्डियों से मिलकर बनी होती है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों रीढ़ की हड्डी की लंबाई जो होती है वह वयस्कों में 40 से लेकर 50 सेंटीमीटर के बीच में होती है। दोस्तों यह तैंतीस एंड थर्टी थ्री वर्टेब्रेट से मिलकर बनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर छः, निम्नलिखित में से एक रासायनिक अभिक्रिया नहीं है। दोस्तों निम्नलिखित में से पानी का भाप में बदलना यह रासायनिक अभिक्रिया यानी केमिकल रिएक्शन नहीं होता। ऑप्शन भी इसका सही हो जाएगा। पानी का भाप में बदलना यह फिजिकल रिएक्शन यानी भौतिक अभिक्रिया का उदाहरण होता है। हम बात करते हैं रासायनिक अभिक्रिया के बारे में। रासायनिक अभिक्रिया में पदार्थ परिवर्तित होकर अलग पदार्थ में बदल जाते हैं तथा पदार्थ के रासायनिक गुणों एवं रासायनिक संगठन में भी परिवर्तन हो जाता है, जैसे मोमबत्ती का जलना, खाना का पकना, दूध से दही में परिवर्तन होना तथा लोहे का जंग लगना। यह सभी रासायनिक अभिक्रिया के उदाहरण हैं। अगर हम बात करते हैं फिजिकल रिएक्शन यानी भौतिक अभिक्रिया के बारे में, दोस्तों भौतिक अभिक्रिया में भौतिक विधि द्वारा पदार्थ को पुनः प्रारंभिक अवस्था में प्राप्त किया जा सकता है। दोस्तों जैसे पानी का जमकर बर्फ में परिवर्तन होना तथा चीनी का पानी में घुलना, मोम का गलना, यह सभी भौतिक परिवर्तन के उदाहरण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सात, एक सूखे सेल में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? दोस्तों एक सूखे सेल में रासायनिक ऊर्जा पाई जाती है। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। बात करते हैं हम सूखे सेल यानी ड्राई सेल के बारे में। ड्राई सेल यह विद्युत रासायनिक सेल होते हैं जो कि कम बिजली से चल सकने वाले पोर्टेबल इलेक्ट्रिक डिवाइस में इस्तेमाल होते हैं, जैसे रेडियो, ट्रांजिस्टर, टॉर्च, कैलकुलेटर इत्यादि। इन्हें ड्राई सेल क्यों कहा जाता है? दोस्तों इन्हें ड्राई सेल इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन्हें बनाने में किसी भी प्रकार का द्रव का प्रयोग नहीं किया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर आठ, प्रथम भारतीय नाभिकीय रिएक्टर था। दोस्तों प्रथम भारतीय नाभिकीय रिएक्टर अप्सरा था, यानी ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम की शुरुआत स्वतंत्रता प्राप्ति के समय डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा के नेतृत्व में शुरू हुआ था। प्रथम भारतीय नाभिकीय रिएक्टर अप्सरा था। कौन सा था? प्रथम भारतीय नाभिकीय रिएक्टर अप्सरा था, जो कि दोस्तों यह 4 अगस्त, कब दोस्तों? 4 अगस्त 1956 को इसने कार्य करना आरंभ किया था। इसमें यूरेनियम था जो वह ईंधन के रूप में तथा मंदक के रूप में जल का इस्तेमाल किया गया था। क्या दोस्तों? अप्सरा नामक नाभिकीय रिएक्टर में यूरेनियम था जो ईंधन के रूप में तथा मंदक के रूप में जल का इस्तेमाल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर नौ, एक जैव पद्धति जिसमें प्रश्रव्य ध्वनि का उपयोग किया जाता है, इसका सही जवाब हो जाएगा सोनोग्राफी। दोस्तों सोनोग्राफी में प्रश्रव्य ध्वनि का उपयोग किया जाता है, ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। हम बात करते हैं प्रश्रव्य ध्वनियों के बारे में। दोस्तों प्रश्रव्य ध्वनियों का इस्तेमाल निम्नलिखित क्षेत्रों में किया जाता है, जैसे गठिया रोग के उपचार में, संकेत भेजने में, समुद्र की गहराई मापने में, मस्तिष्क का ट्यूमर का पता लगाने में प्रश्रव्य तरंगों का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दस, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार एक नगर के लिए सुरक्षित ध्वनि प्रदूषण स्तर होता है। दोस्तों डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार एक नगर के लिए सुरक्षित ध्वनि प्रदूषण स्तर होता है 45 डेसिबल, यानी ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों साधारण बातचीत में 30 से लेकर 40 डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होती है। कितने दोस्तों? साधारण बातचीत में 30 से लेकर 40 डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होती है, जबकि जेट विमान के द्वारा 140 से लेकर 150 डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होती है। दोस्तों मनुष्य के लिए मानक ध्वनि जो होता है वह 60 डेसिबल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर ग्यारह, मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? दोस्तों मानव शरीर में सबसे छोटी हड्डी होती है स्टेपिस की, यानी कान की हड्डी होती है स्टेपिस, यह सबसे छोटी हड्डी मानी जाती है। ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों मनुष्य के शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो आप बताएंगे मनुष्य के शरीर में कुल हड्डियों की संख्या होती है दो सौ छः। दोस्तों सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? तो आप बताएंगे मानव शरीर में सबसे बड़ी हड्डी होती है फीमर की, जबकि सबसे छोटी जो हड्डी होती है स्टेपिस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर बारह, भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों भारतीय विज्ञान संस्थान यह बेंगलुरु में स्थित है। ऑप्शन भी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों भारतीय विज्ञान संस्थान यानी आई I S, जिसे दोस्तों इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस भी कहते हैं, यह दोस्तों भारत का वैज्ञानिक अनुसंधान और उच्च शिक्षा के लिए अग्रणी शिक्षा संस्थान है। दोस्तों यह बेंगलुरु में स्थित है। दोस्तों आई I S यानी भारतीय विज्ञान संस्थान की स्थापना कब हुई थी? तो आप बताएंगे भारतीय विज्ञान संस्थान की स्थापना 27 मई 1909 में हुई थी। कब दोस्तों? 27 मई 1909 में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तेरह, निम्नलिखित में से कौन एक मिश्र धातु नहीं है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से आपको बताना है कि कौन सी एक मिश्र धातु नहीं है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा कॉपर यानी तांबा। दोस्तों तांबा एक मिश्र धातु नहीं होता।
ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं स्टील के बारे में। दोस्तों स्टील यह आयरन तथा क्रोमियम का मिश्र धातु होता है, जबकि कांसा यह दोस्तों कॉपर और टीन का मिश्र धातु होता है। अगर हम बात करें पीतल के बारे में, दोस्तों पीतल यह कॉपर तथा जिंक का मिश्र धातु होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर चौदह, निम्नलिखित धातुओं में कौन सामान्य ताप पर द्रव है? तो दोस्तों निम्नलिखित में से कौन से धातु जो कि सामान्य टेम्परेचर पर यानी नॉर्मल टेम्परेचर पर द्रव यानी लिक्विड है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा पारा यानी मरकुरी। यह दोस्तों सामान्य ताप पर द्रव होता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों पारा यानी मरकुरी इसे एच जी के रूप में प्रदर्शित करते हैं तथा इसका परमाणु संख्या कितना होता है तो आप बताएंगे इसका परमाणु संख्या होता है अस्सी तथा इसका परमाणु द्रव्यमान होता है दोस्तों दो सौ दशमलव पाँच नौ। दोस्तों पारा यानी मरकुरी यह एकमात्र धातु है जो कि रूम टेम्परेचर यानी सामान्य दाब और ताप पर यह द्रव में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर पंद्रह, अंतरिक्ष यान के अंदर अंतरिक्ष यात्री डैश वजन महसूस करते हैं। तो दोस्तों अंतरिक्ष यान के अंदर अंतरिक्ष यात्री जो होते हैं वह अपना वजन जो होता है शून्य महसूस करते हैं, यानी ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों अंतरिक्ष यान के अंदर अंतरिक्ष यात्री जो होते हैं वह अपना वजन जो होता है शून्य यानी जीरो महसूस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सोलह, वृक्ष की आयु वर्षों में निर्धारित की जाती है इसके। तो दोस्तों वृक्ष की आयु जो होती है इसमें वार्षिक वलयों की संख्या के आधार पर निर्धारित की जाती है। ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। दोस्तों वृक्ष की आयु इसमें मौजूद वार्षिक वलयों के आधार पर यानी एनुअल रिंग व ग्रोथ रिंग को गिनकर ज्ञात की जाती है, जो कि दोस्तों वलय के रूप में पौधे के तने यानी स्टेम में पाई जाती है। प्रत्येक वार्षिक वलय दोस्तों एक वर्ष क्या दोस्तों प्रत्येक वलय जो होता है यानी रिंग होता है वह एक वर्ष की वृद्धि को संकेत करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सत्रह, फलों के मीठे स्वाद का कारण होता है। तो दोस्तों फलों के मीठे स्वाद का जो कारण होता है वो फ्रक्टोज होता है। ऑप्शन सी इसका ठीक हो जाएगा। फलों का मीठा स्वाद फ्रक्टोज के कारण होता है। दोस्तों फ्रक्टोज को फल शर्करा भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? फ्रक्टोज को फल शर्करा भी कहा जाता है। दोस्तों इस प्रकार की शर्करा मुख्यतः फलों में ही पाई जाती है, जिसके कारण फ्रूट का जो टेस्ट होता है वो मीठा होता है। दोस्तों फ्रक्टोज को यह एक मोनोसेकेराइड्स होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर अठारह, कालिंदी किस नदी का दूसरा नाम है? दोस्तों कालिंदी यह यमुना का दूसरा नाम कालिंदी है। ऑप्शन डी इसका ठीक हो जाएगा। दोस्तों यह क्वेश्चन RAILWAY NTPC तथा SSC CHSL में पूछा गया क्वेश्चन है। दोस्तों यमुना का नाम कालिंदी क्यों पड़ा? तो आप बताएंगे कालिंद पर्वत से निकलने के कारण यमुना का नाम कालिंदी पड़ा है। दोस्तों बात करते हैं यमुना नदी के बारे में। दोस्तों यमुना का जो कुल लंबाई है वह लगभग 2601 किलोमीटर है। दोस्तों लगभग 2601 किलोमीटर है। यह दोस्तों गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी है तथा यह यमुनोत्री से निकलकर यह दोस्तों प्रयागराज में जाकर यमुना से मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर 19, निम्नलिखित में से किसके द्वारा ग्रीन हाउस गैस प्रभाव पड़ता है? तो दोस्तों आप बताएंगे निम्नलिखित में से कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा ग्रीन हाउस गैस प्रभाव पड़ता है, यानी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों बात करते हैं ग्रीन हाउस गैसेस कौन कौन सी हैं, तो आप बताएंगे ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं carbon dioxide, nitrous oxide, methane, chlorofluorocarbon, water vapour and methane, यह सभी ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर 20। दोस्तों आज के वीडियो का अंतिम प्रश्न है, डीपीटी वैक्सीन में पी किसे संदर्भित करता है? दोस्तों यह प्रश्न RAILWAY NTPC 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। दोस्तों डीपीटी वैक्सीन में पी जो है पेटेसिस को संदर्भित करता है, यानी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। दोस्तों डीपीटी यह तीन घातक बीमारियों में लगाया जाने वाला टीका होता है। दोस्तों तीन बीमारियां कौन कौन सी है? पहली डिप्थीरिया, दूसरा पेटेसिस, तीसरा दो टिटनस। कौन सी दोस्तों तीन बीमारियां नाम है? डिप्थीरिया, पेटेसिस और टिटनस। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोस्तों आज के वीडियो का होमवर्क, यह प्रश्न आप सभी के लिए होमवर्क के तौर पर पूछा गया क्वेश्चन है। दोस्तों प्रश्न हमारा, भारत में पहली बार जीएसएलवी का इस्तेमाल कब किया गया था? दोस्तों इसका सही जवाब आप सभी को कमेंट सेक्शन में बताना होगा। दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है, वीडियो आपको समझ में आती है, वीडियो को लाइक करा करें, चैनल को सब्सक्राइब करा करें। दोस्तों इस वीडियो के पीडीएफ आप SSC maker Telegram channel से प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।